हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं सैक्याइड्रिस्ट हिपनो थेरेपिस्ट सेक्सोलोजिस्ट डिएडिक्षिन स्पेशेलिस्ट एंधेल्पी ट्रेन अरेक कोछ हूं मैं आँको बताने वाला हूं सिंपल स्कीजोफ्रेनिया के बारे में मतलब साधा चिन्द मानस या साधी साधा टाइप जो है स्प्रिट परसेनलिटी का एकदम सिंपल वो यह यह बीमारी जो है यह कॉमनली लड़के लड़कियों में और अठा या पचीस साल मतलब अठा से पचीस साल यह एज में होते रहती है ज्यादा दिखाई देती है इसमें वो लड़का अच्छी पढ़ाई करता है पढ़ाई चालू रहती है और अचानक पढ़ाई बंद कर देता है गर में बैटे रहेंगा कोई आना नहीं जाना नहीं दिरे दिरे बाच्चित कम होती रहती है अपने अकिल अकिले बैटेंगा किसे मिलेंगा नहीं पढ़ाई कभी करेंगा कभी करेंगा नहीं और अपने खैलों में रहेगा किसका फोन नहीं उड़ाएगा कोई काम किया तो का पाम नहीं सुनेगा, घर के बाहर भी निकलेगा नहीं, और अकिल अकिले बैटे कि बहुत सारा सोच रहा है इसा दिखाए देंगा, हसी मजाग सयनने होती, हसी मजाग तो खुद करेगा ही नहीं, कोई व्यक्ति उनको देखेंगा नहीं हसते हुए, उच्छी भी कोई भी काम करने भी उनकों इंट्रेस्ट नहीं उसको बोलना पड़ेंगा कि आजा खाना खाले या सनान कर लो यह चलो कई बाहर चलते हैं वो अकेला अकेला रहे के कभी ऐसा दिखता है कि वो अपने आप से कभी ऐसे ओठ हिलाएंगा मतलब बात्चित करते वि मैं लेंगा अपने आप से तो एकदम सिंपल टैप स्की जारा रहता है यह धीरे धीरे जालू होता है मालूँ नहीं पड़ता छालू कर वूद्धा पाभ इतना पूद कर लिगता है कि लगता है तो अच्छता अकल आकेला रहता है तो पहले तो अच्छा परोड़े दुना कि अभी मेरे पास में इतने में चार पांच पच्चे लाए जो इंजिनिरिंग पढ़ चुके पोस्ट एजुएट है मेडिकल उन्होंने मतलब एंबी वकील है कि जो अच्छा कर रहे अभी तक बहुत ही अच्छा चल रहा था और वो पिछले 6 मेने में यह साल पर में धीरे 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 नीचे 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 लेवल आते गे उनके अभी दिख रहा है सबको कि नभी इसमें प्राप्लिम है अब क्या होता है कि यह जब 6 मेना सालवर हो जाता है तो इसको ठीक करना भी कठिन हो जाता है एक तो मेरे भास में वहाँ रामपुर से आया मकलभ दिल्ली के पास में वहां से उसको लाया उसके बहुत पीछह लगते थे बहार निकल, काम कर, गुस्सा करते थे, मगर वो गरता नहीं था, जो मेरे पास में यार लाय तुक्षू समझा के दिया, उससे बाचीत किया, पुछ दवाईया उसको दिया कि जो दवाई उसके उपर काम करती है इसके दुर्दिया के उपर वो दवाई दिया और अभी धिरे दिने उसमें से बाहर आ रहा है जो दवाई इसे ठीक नहीं होते हुंको हम ECT लेक्टर कनवर्च इसरे भी भी देते है और ECT देके भी मतलग छोटिट्मेंट व शोटिट्मेंटव के भी व अच्छो हो जाते हैं क्पाइश इसका इलाज शादि करना है क्यों हो जाएं कि यह उमर में जब बच्छा बाँचित नहीं करता आकला केला माँबब को लगता की सिर्दी करें तो शादि करना है बच्चा करो तो ठीक हो जाएगा वो भी उसका इलाज नहीं है उसका इलाज है कि उसको मेडिसिन देना काउंसिलिंग करना हिप्नोसिस के माध्य में से उसको कोई सिखाना रिलाक्सेशन टेक्निक्स फैमिली थेरेपी ऐसा करके वो अच्छा हो सकता है ऐसे काफी सारे बच्चे आपके परीचित होंगे कि जो ऐसा धीरे धीरे अपने लेवल से निचे उतर रहे लड़किया भी होंगे लड़के भी होंगे तो उनको जरूर ये वीडियो शेयर करूं झाल उनको जिक्शों इस वै만 रहे Way जोर आनको, जानको, इस भूंगे लाए भी होंगे वीजयो ऐसा कि अन्चेशन ग्रते हैं यद्सेशन ग्षब ग रहेवल हो ।